है गाइस कैसे हो आप सब लोग वेलकम डो माई यूटूब चैनल अगर आप यह वीडियो देख रहे हो तो उसका मतलब यह हुआ कि आप भी एक डोग बाई करने की सोच रहे हैं बट डोग बाई करने से पहले इस वीडियो को जुरूर देखिए चुकि जब आप डोग बाई ही करते हो तब उसके साथ बहुत सारी डिस्वन्सबीटिस आती है उसमें से एक जो है वह मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ जैसे कि अभी देख सकते हो में रेंग कोट पेना है और यहां पर बारिश चल रही है तो उसका मतलब यह हुआ कि बारिश में आप बहार नही बढ़ता है जैसे कि अभी में लेकर आया हूँ सिरी को देखिए यह है यह मेरी प्यारी सिरी जो कि एक बोर्डर को ली डोग है अभी देखो मैं जैसे चोड़ूगा ना बागेगी बागो चलो उसको पता चल जाता है कि जब भी मैं ओपन करता हूँ लीश से बहार आती है याना कि वो एक आजाद पंची बन गही है अभी गुमेगी यहाँ पर तो मैं यह बोल जाता है कि अगर बारिश हो दूप हो कुछ भी हो आपको उसको बहार लेकर जाना ही पड़ेगा तो एक द अभी मैं जनने ले जना पड़ेगा उसको प्रयòng करना पड़ेगा उसकी हर जो विष और उकड़ने पड़ेगी यह देखो ज़यदा हुश हो गए है हाँ उसको पचुछ हो गए हैर वारिश जब होती है तो बारिश चपम जब होती है तो जादा ही खूश होता तही है और करिंद अंदर आना का नाम नहीं नेती है और द Поэтому इसको हम प्रफिय तो यह इसको मैं जब घर में रखता वोसली तो क्योंकि जब घर में राति है ताफ सब गंधा कर देती एं तो जब तक बारिश जाती है ने तब उसको भी मज़ा आता है तो बहार ही रेती है सेरे चला मेरा सेरे काम गड़ गाल हर डोग को स्टीक बहुत पसंद होती है तो देखो स्टीक को लेकर भागेगी क्योंकि उसके डार्तों में जो गम्स होते है उसमें उसको अच्छा फिल करवाती है जब वो चूपते ना तब कि अगे गाइस तो यह में बस में एक चोटा सा वीडियो बना रहा था आपको बता चले कि अगर आप भी डोग लेना चाहते हो तो इन सब चीज़ों का जार रखना पड़ेगा तो में इसको वोग करवा के लाता हूं मिलता हूं मैं दूसरे वीडियो में तब तक के लिए ताटा बाइबाइब दूसरे यू बबाइब सेया